हेलो एवरीबॉडी, ये class 11 में जो अब बच्चे गए हैं और जिन्होंने ECONOMICS लिया है, चाहे वो आर्ट्स के स्टूडेंट हों चाहे वो commerce के स्टूडेंट हों, उन दोनों के लिए वीडियो है, क्योंकि तुम लोग जानते हो सिलेबस चेंज हुआ है, नहीं पता है तो लास्ट वीडियो देखो, मैंने उसमें अपडेट किया है। सेमेस्टर वाइज सिस्टम आ गया है, इसका मतलब है कि हर छः छः महीने पे तुम्हारा एग्जाम होगा, जो कि होगा इस तरीके से कि class 11 में सेमेस्टर 1 होगा, क्ल-, अ, सेमेस्टर 2 होगा और क्लास 12 में सेमेस्टर 3 और 4 होगा। यानी कि अब ऐसा नहीं है कि class 11 का मार्क्स अलग हो गया और क्लास 12 में मेहनत करेंगे, अब 11 एंजॉय करते हैं, नहीं, क्योंकि class 11 का भी जो सेमेस्टर 1 और 2 में मार्क्स आ रहा है वो 3 और 4 को अफेक्ट करेगा और फाइनल मार्कशीट में तुम्हारा रिफ्लेक्ट होगा। इसलिए अब हर एक सेमेस्टर इक्वली मैटर करता है, इसलिए अभी से सीरियस होना ज़रूरी है। And this is a very good system जो कि हमारे गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया है। Now think about this, listen to this. Semester 1 में जो तुम लोग का class 11 का पहला टॉपिक आ रहा है, लगभग वैसा ही है जैसा हम लोग अपने टाइम पे पढ़ते थे। ये बस अलग है, हो गया है कि सेमेस्टर 1 के लिए कुछ टॉपिक्स अलग कर दिए गए हैं, सेमेस्टर 2 के लिए अलग कर दिया गया है, सेमेस्टर 3 4 के लिए अलग कर दिया गया। फिर से रिपीट करूँगी, सेमेस्टर 1 और 2 class 11 के लिए है और सेमेस्टर 3 और 4 क्लास 12 के लिए है। हालांकि चारों सेमेस्टर्स इक्वली मैटर करते हैं मार्कशीट में जो फाइनल दिखेगा उसके लिए, ठीक है। अब ज़रा सुनो, तुम्हारा जो सेमेस्टर 1 है उसमें यूनिट 1 है और यूनिट 1 में तुम्हारा माइक्रो ECONOMICS से रिलेटेड कुछ इंट्रोडक्टरी पार्ट है। कुछ शुरुआत में माइक्रो ECONOMICS क्या होता है, ECONOMICS क्या होता है, अ, कितने टाइप्स के इकोनॉमीज़ होते हैं, उसके बाद जो डेवलपमेंट होता है उसको कैसे मेजर किया जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग पोर्शंस हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़ा भी आता है उसको पढ़ने और पढ़ाने दोनों में। ये तुम्हारे यूनिट 1 में है। फिर तुम्हारे यूनिट 2 में बहुत ही मुझे मज़ा आया कि यूनिट 2 में तुम्हारा डिमांड, इलास्टिसिटी, ये सारा कॉन्सेप्ट डाल दिया गया, जो कि you would be astonished to know कि पिछले सिलेबस के अकॉर्डिंग जो ओल्ड सिलेबस था उसमें इलास्टिसिटी वाला जो टॉपिक है ना ये 12 में था, लेकिन अब 11 में सेमेस्टर 1 में आ गया है, विच इज़ वेरी गुड, क्योंकि सी बी एस ई के साथ मैच किया जाए तो सी बी एस ई में भी 11 में ही पढ़ाया जाता है, जो कि तुम लोग को पढ़ाया जाएगा। उसके बाद तुम लोग ये भी देखोगे यूटिलिटी वाला टॉपिक भी आ गया है, जो कि अगेन बहुत ही बेहतरीन है, क्योंकि वो भी सी बी एस ई में होता था, डब्ल्यू बी में नहीं होता था, लेकिन अब डब्ल्यू बी में भी आ गया है। यूनिट 1 देख लिया तुमने, इंट्रोडक्शन है। Unit 2 is all about consumer behaviour, unit 3 is producer behaviour, कि प्रोड्यूसर कैसे बिहेव करता है। अगेन पढ़ाने का जिम्मेदारी मेरा है, so don't worry about that. Unit 4 ये इंटरेस्टिंग है, सुनो। यूनिट 4 में स्टैटिस्टिक्स का पोर्शन आ रहा है, जो कि पहले स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड थ्योरेटिकल पोर्शन है कि डेटा क्या होता है, कितने टाइप्स के डेटा होते हैं वगैरह वगैरह।
उसके बाद यूनिट फाइव में भी स्टैटिस्टिक्स ही है, लेकिन इसमें अब डेटा को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, बार ग्राफ क्या होता है, ये सारा है। और यूनिट सिक्स में अगर तुम लोग देखोगे तो वही जो मीन मीडियन मोड class10 में पढ़ते थे वही है, बस थोड़ा सा अलग भी है, थोड़ा सा डिफरेंसेस भी है, ठीक है। क्वार्टाइल मीडियन वगैरह, डिविएशन, परसेंटाइल, ये सब भी है, जो कि थोड़ा नया पार्ट है, अदरवाइज पिछले वाले से मैच करता है। तो सेमेस्टर वन में कुछ टॉपिक्स नए इंट्रोड्यूस किए गए हैं और बहुत ही सिस्टमाइज्ड कर दिया गया और हम लोग भी सिस्टमेटिकली पढ़ेंगे। जो लोगों ने मेरा पहले भी कोर्स ले लिया है ECONOMICS का, सिलेबस तो तब तक नया आया नहीं था मेरे हाथ में, अब इस नए सिलेबस के हिसाब से मैं पूरे कोर्स को स्ट्रक्चर करना शुरू करूँगी और यूनिट वन यूनिट टू अब उसी हिसाब से चलेंगे हम लोग, क्योंकि अब फाइनली जा कर के हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने ये फैसला किया कि स्ट्रक्चर देना ज़रूरी है, अब हम लोग भी स्ट्रक्चर वाइज ही पढ़ाई करेंगे, ठीक है। class 11 का जो सेमेस्टर टू है तुम लोग नोटिस करोगे उसमें भी बहुत सारी और बातें हैं, जैसे मार्केट का टॉपिक है, इंटरनेशनल ट्रेड है जो कि मुझे बहुत पसंद है, फिर डिस्पर्जन यानी कि ये वो टॉपिक है जो कि ओल्ड सिलेबस में ट्वेल्व में होता था, लेकिन अब इलेवन के सेमेस्टर टू में ऐड कर दिया गया है, जो कि अगेन बहुत अच्छा चीज़ है। कोरिलेशन का टॉपिक तो था ही नहीं हमारे में, लेकिन अब आ गया है, अब पढ़ना पड़ेगा। दीदी हमारे साथ ही नाइंसाफ़ी क्यों, इतना सारा सिलेबस अपडेट क्यों? वेल सीबीएसई के साथ क्या नीचा रहना है? क्या सीबीएसई के साथ कॉम्पीट नहीं करना? सीबीएसई के बच्चे तो ये class 11 में बहुत पहले से पढ़ रहे हैं, तो तुम लोग को पढ़ने में क्या हर्ज है? मुझे पढ़ाने में कोई हर्ज नहीं है, तुम्हें भी पढ़ने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए, ठीक है। इंडेक्स नंबर्स वगैरह भी आ गया है जो कि पहले नहीं था, ओके। ये तुम्हारा class 11 का जर्नी ख़त्म हो जाएगा सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू में। फिर आएगा क्लास ट्वेल्व शुरू हो जाएगा और क्लास ट्वेल्व में क्या आएगा, सेमेस्टर थ्री, और क्लास ट्वेल्व में जो सेमेस्टर थ्री आएगा उसमें नेशनल इनकम आएगा, यानी पूरा का पूरा मैक्रो ECONOMICS आएगा और इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, पूरा का पूरा जो ढांचा है सीबीएसई बोर्ड के साथ मैच करता है, एग्जैक्ट मैच करता है, ए टू जेड ढांचा सीबीएसई बोर्ड के साथ मैच करता है। तो दीदी कोई बुक बता दीजिए, क्योंकि अब तो सिलेबस चेंज हो गया, तो किस बुक पे विश्वास करें? तो भैया संदीप गर्ग बोल के बुक आता है जो कि सीबीएसई बोर्ड के बच्चे फॉलो करते हैं, एनसीईआरटी नहीं, वो बकवास है। संदीप गर्ग करके बुक आता है, वो बुक ले लो अगर लेना ही है बुक, इंटरेस्टेड हो तो। अदरवाइज़ अगर तुम लोग मेरा कोर्स लेना चाहते हो, कोर्स ले सकते हो, पूरा का पूरा class 11 का जो यानी सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू का जो कोर्स भी होगा वो ट्वेल्व हंड्रेड होगा, और क्लास ट्वेल्व का जो सेमेस्टर थ्री और फोर आएगा वो भी ट्वेल्व हंड्रेड होगा। लेकिन पहले class 11 का कर लो, मुझसे पस, पढ़ना पसंद आएगा, उसके बाद तुम क्लास ट्वेल्व का ले सकते हो। पूरा एंटायर कोर्स फ़ी ट्वेल्व हंड्रेड है, जो कि तुम लोग तीन इंस्टॉलमेंट्स में पे कर सकते हो। फोर हंड्रेड एनरोलमेंट के समय, फिर एक दो महीना बाद फोर हंड्रेड, फिर एक दो महीना बाद फोर हंड्रेड, ऐसे करके पे कर सकते हो। और दीदी आप नोट्स प्रोवाइड करेंगे क्या? बिल्कुल, नोट्स प्रोवाइड करना भी मेरा ज़िम्मेदारी है, मैं नोट्स प्रोवाइड करूँगी। और मेरा नोट्स अगर तुम लोग ले लेते हो उसके बाद तुम लोग बुक नहीं भी लोगे इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसके लिए दीदी क्या करना होगा, कुछ भी नहीं, मेरा जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर तुम लोग जाओगे और मुझे टेक्स्ट करोगे कि दीदी मुझे ECONOMICS का ना डेमो दे दीजिए, तो मैं तुमको पहले डेमो दे दूँगी। डेमो वीडियोस देख लेना, पसंद आया तुमको, समझ में आया, तुमको लगा कि ठीक है मैं ऐसे पढ़ाई कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, then you can pay for the paid course और फिर पेड कोर्स में मेरे साथ पढ़ाई शुरू कर सकते हो। बट ट्रस्ट मी, जो नया सिलेबस आया है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। हाँ, सबके पढ़ाने का you know बस का नहीं है, क्योंकि पहले के जो डब्ल्यू बी टीचर्स थे वो भी ओल्ड सिलेबस फॉलो करते थे, उसमें भी ऐसा अपडेट नहीं था, तो हैबा जी भी पढ़ा के भी निकल सकते थे। लेकिन अब सी बी एस ई के साथ कॉम्पीट करना है, नॉलेज को अपग्रेड करने की ज़रूरत है, इसलिए बहुत ही स्ट्रक्चर्ड तरीके से इसको पढ़ना शुरू करना। और जैसा कि मैंने बताया, हर एक सेमेस्टर का मार्क्स अब मैटर करेगा तुम्हारे फाइनल।